सो I know बहुत ज़्यादा लेट हो चुका है, वीडियो बहुत दिनों से चैनल पे अपलोड नहीं हुई, मैं बहुत ज़्यादा लेट हूँ। बहुत सारे आप लोग के कमेंट्स आए थे रिगार्डिंग कि मैं वीडियोस अपलोड क्यों नहीं कर रहा हूँ, ऐसा क्या दिक्कत हो गई, मैंने वीडियो अपलोड नहीं की, क्या मैंने क्विट कर दिया है। आपके बहुत सारे अच्छे रिक्वेस्ट आए थे कि मेरे comeback के बारे में। सो एक्चुअली अब मैं आपको ट्रुथ बताने वाला हूँ क्यों मैं इतने दिन से वीडियोस अपलोड नहीं कर रहा था, रिगार्डिंग क्या प्रॉब्लम्स चल रही थी मेरी। सो, मैं झूठ नहीं बोलूँगा कि I was about to quit, मैं यूट्यूब को क्विट करने वाला था, बट आप लोग के इतने सारे कमेंट्स आने के बाद मैंने अपना थोड़ा सा डिसीजन लिया और मैंने डिसीजन लिया कि मेरा यूट्यूब में comeback आना ज़रूरी है क्योंकि मैं आप लोग को डिसअपॉइंट नहीं कर सकता। सो, मैंने क्विट का इसलिए मैंने डिसीजन इसलिए लिया था क्योंकि जब मेरे ट्वेल्थ के एग्जामिनेशंस के बाद, मेरे बोर्ड एग्जामिनेशंस के बाद मैं कॉलेज में इतना ज़्यादा इन्वॉल्व हो गया था, उसके असाइनमेंट्स में इतना सारा इन्वॉल्व हो गया था कि मेरे पास इतना टाइम नहीं मिलता था ताकि मैं आपके लिए वीडियोस बना सकूँ, यूट्यूब के लिए कोई अच्छा कंटेंट सोच सकूँ। मेरे पास इतना ज़्यादा टाइम नहीं होता था कि मैं कोई भी कंटेंट अपलोड कर सकूँ यूट्यूब में। बट थैंकफुली आप लोग के कमेंट्स के वजह से मैं आज वापस से comeback ले रहा हूँ। सो, इस छोटे से ब्रेक में बहुत कुछ हुई। एक्चुअली हमारे टेन थाउजेंड सब्सक्राइबर्स पूरे हुए, मेरी स्टोरी इनेबल हो गई। So congratulations everyone for our ten thousand subscribers and thank you to everybody who has subscribed and love my content. So इस ब्रेक में एक और अच्छी चीज़ ये हुई कि मैंने अपने लिए एक पी एस फोर ख़रीदा था और इस पी एस फोर को ख़रीदे हुए यही कुछ टू मंथ्स हो रहे हैं। तो इस वीडियो में हम लोग इसी के बारे में बात करेंगे, इसके आ, मतलब रिव्यूज़ के बारे में बात करेंगे, इसके प्रोज एंड कॉन्स के बारे में बात करेंगे और मेरे एक्सपीरियंस के बारे में बात करेंगे। सो, ये रहा मेरा प्ले स्टेशन। तो अब मैं इसे जल्दी से अपने टीवी में कनेक्ट करके दिखाऊंगा और इसकी परफॉर्मेंस दिखाऊंगा और इसके रिव्यूज़ के बारे में हम लोग बात करेंगे। इसकी गेम्स में भी दिखाऊंगा कि मैंने कौन-कौन से गेम्स इसमें इंस्टॉल की है, उसकी गेम प्ले वाइज मैं आपको सारे शॉर्ट्स दिखाऊंगा कि इसमें कितने अच्छी गेम प्लेज देखने को मिलती है। सो इसे जल्दी से हम लोग अपने टीवी में कनेक्ट कर लेते हैं। तो अब आ चुके हैं हम लोग अपने टीवी स्क्रीन में। तो मैं सबसे पहले आपको दिखा देता हूँ मेरे कौन-कौन से गेम्स मैंने इंस्टॉल करके रखे हैं और कितने गेम्स मैंने इंस्टॉल करके रखे हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरे यहाँ पर लिस्ट मैंने दे दी है। यहाँ पर मैंने सेवन गेम्स इंस्टॉल करके रखे हैं अपने पी एस फोर में, जिनमें से सिर्फ तीन आज मैं इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ। अब मैं यहाँ पर कुछ कॉमन क्वेश्चंस के बारे में बात करने वाला हूँ जो आप में से बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे, जैसे कि इसकी प्राइसिंग क्या है, गेम्स की कितनी प्राइसिंग लगे और क्या 2023 में पी एस फोर वर्थ it है भी कि नहीं। तो एक्चुअली मेरा प्लान जहाँ तक मैं बताऊँ तो मेरा प्लान था एक पीसी ख़रीदने का, कोई बजट पीसी जो फिफ्टी थाउजेंड के अंदर में आ जाए, लेकिन बजट ना होने के वजह से मुझे पी एस फोर में शिफ्ट होना पड़ा।
और मैंने आपको जैसे बताया, मैंने इसे पहले से अनबॉक्स करके रखा था और मैंने इसे यूज़ किया। ती दो महीने तक इसको यूज़ करने के बाद मुझे रियलाइज़ हुआ कि 2023 में भी PS4 में इतनी पोटेंशियल है कि आपको कोई भी 50,000 की पीसी से बेटर परफॉर्मेंस दे सकती है। Games like God of War या स्पाइडरमैन आपको इसमें ऐसी परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी कि आप सोच भी नहीं सकते। नेक्स्ट लेवल परफॉर्मेंस आपको देखने को मिल जाती है। एफ पी एस ड्रॉप्स आपको बिल्कुल नज़र नहीं आने वाले, बिल्कुल आपको नेक्स्ट लेवल एक्सपीरियंस देखने को मिलने वाला है। क्योंकि आप जैसे कि जानते हैं कंसोल से बेटर एक्सपीरियंस गेमिंग को आपको कोई नहीं कोई नहीं देख सकता। पीसी भी आपको इतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं दे सकता जितना एक कंसोल दे सकता है। और दूसरी बात अगर हम लोग इसकी बात किया जाए तो आपको ये जितने भी आपको एक्सपीरियंस देखने वाले, नेक्स्ट लेवल एक्सपीरियंस देखने को मिलने वाली है, वो आपको एक बजट प्राइस जो आपको आजकल fifteen thousand, twenty thousand, twenty five thousand या थर्टी थाउजेंड के अंदर अंदर देखने को मिल जाती है। और इसकी तीसरी बात अगर हम लोग बात करें तो 2023 के गेम्स इसमें आपको आराम से देखने को मिल जाती है, जैसे कि रेसिडेंट ईवल 4 रीमेक जो अभी रिसेंटली लॉन्च हुई है और बहुत ही ज़्यादा हाई ग्राफिक्स गेम है, वो आपको आसानी से इस पी एस फोर में देखने को मिल जाती है, उसके सीरीज़ में देखने को मिल जाती है, आराम से आप इसमें खेल सकते हैं। और आजकल तो बहुत सारे जेल ब्रेक्स भी आ चुके हैं उसके, तो आप इसे फ्री में भी खेल सकते हो। ये सबसे बड़ा एक और एडवांटेज है कि अगर आपका P S four jail jail break हो तो आप आराम से इसमें फ्री में गेम्स खेल सकते हो। और अब हम लोग बात करते हैं इसके डिसएडवांटेजेस के बारे में, तो सिर्फ और सिर्फ इसके दो डिसएडवांटेजेस है कि ये आपको सबसे पहले इतना अच्छा परफॉर्मेंस देता है, लेकिन आपको सिर्फ और सिर्फ थर्टी एफ पी एस ही देखने को मिलेगी। ये डॉट थर्टी एफ पी एस देखने को मिलेगी, ना ज़्यादा ना कम। हो सकता है कभी-कभी आपको एक मिनिमम फ्रेम ड्रॉप देखने को मिल जाए, जो मुझे अभी तक तो फेस नहीं हुई है। कभी-कभी हो जा हो जाती है, लेकिन अभी तक मुझे नहीं हुई है। और ये बहुत ज़्यादा रेयर होता है, तो इसकी कोई चिंता करने की बात है नहीं। हाँ, लेकिन आपको सिर्फ और सिर्फ थर्टी एफ पी एस देखने को मिलेगी, जो एक नॉर्मल बजट गेमर के लिए गेम एक्सपीरियंस करने के लिए काफ़ी है। और दूसरी बात अगर हम लोग बात करें तो ये P S five exclusive games obviously नहीं चला सकती। P S five exclusive games जैसे कि स्पाइडरमैन टू जो अभी रिलीज़ होने वाली है, शायद ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में ही रिलीज़ होने वाली है, वो गेम्स आप इसमें नहीं खेल सकते। और भी बहुत सारे P S five exclusive games है जो आप इसमें गेम नहीं खेल पाओगे। और सुनने में आ रहा है एक न्यूज़ है कि ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव तक आपको और कोई भी पी एस फोर के गेम्स देखने को नहीं मिलेंगे, आपको मिलेंगे तो पी एस फाइव के गेम्स ही देखने को मिलेंगे। लेकिन जहाँ तक अगर बात रही कि आपको गेम एक्सपीरियंस करना था, आपने कोई पहले गेम, कोई हाई ग्राफिक्स गेम नहीं खेली है, तो उसके लिए पी एस फोर बेटर सही है। आप ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव तक आराम से गेम्स खेल सकते हो और उसके बाद चाहो तो अपग्रेड कर लो, वो आपके ऊपर है। लेकिन ये दो डिसएडवांटेजेस थे जो फेस हो सकती है आपको, लेकिन मुझे तो अभी तक फेस नहीं हुई है। और अब यहाँ पर बात करते हैं मेन टॉपिक के बारे में कि इसकी कॉस्टिंग।
तो बताओ कि मेरी वाले जो पी एस फोर है जो मैंने ख़रीदी वो मैंने थर्टी थाउजेंड में ख़रीदी क्योंकि वो इम्पोर्ट थी, इम्पोर्टेड वाली एक प्रोडक्ट था और वो एक्चुअली जेल ब्रेक था, तो उसकी थोड़ी सी ज़्यादा प्राइसिंग थी, वरना आजकल के पी एस फोर आपको थर्टी थाउजेंड में नहीं मिलते हैं। वो अब बस मेरा इम्पोर्टेड और जेल ब्रेक था इसलिए मेरा प्राइस ज़्यादा था। और अब बात करें गेम्स के बारे में कि गेम्स की कितनी कॉस्टिंग है, तो गेम्स में मेरी ज़ीरो कॉस्टिंग लगी है क्योंकि मेरे गेम्स जो है जेल ब्रेक थे, तो आराम से मेरे इंस्टॉल करा लिए अपने वही जो भी मेरे जिनसे मैंने ख़रीदा था वो उन्होंने मुझे सात गेम्स फ्री में इंस्टॉल करके दे दिए। अब मैं चाहता हूँ कि चाहूँ तो बाद में भी उनसे जाके इंस्टॉल कर सकता हूँ या खुद से भी इंस्टॉल कर सकता हूँ, कोई बड़ी बात नहीं है। अब बात करते हैं कि मैंने ये वाला पी एस फोर कैसे ख़रीदा, अपनी यूट्यूब के पेमेंट से ख़रीदा या फिर मैंने अपने कुछ छोटे मोटे इन्वेस्टमेंट्स की। तो बोल सकते हैं हाँ कि मैंने इसे अपने यूट्यूब के पेमेंट से ही ख़रीदा है, बट यूट्यूब की पेमेंट की मेरी बहुत ज़्यादा कम थी, तो मैंने मुझे अपने भी थोड़े बहुत इन्वेस्टमेंट्स करने पड़े इस पी एस फोर को ख़रीदने के लिए। अब लास्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं, क्या आप वर्थ इट है ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में पी एस फोर ख़रीदना? तो हाँ, अगर आपका budget twenty thousand, twenty five thousand या थर्टी थाउजेंड के अंदर अंदर आता है और आपका पर्पस सिर्फ और सिर्फ गेमिंग है, तो उसके लिए बेस्ट आपको पी एस फोर ही मिलेगा और कुछ भी आपको इससे बेस्ट ऑप्शन नहीं देखने को मिलने वाला। अगर आपका बजट थोड़ा ज़्यादा है तो आप नए नए कॉन्सोल्स भी ले सकते हैं, जैसे कि एक्सबॉक्स सीरीज़ एस जो आजकल बहुत सस्ते में देखने को मिलता है, आपको नए गेम्स देखने को मिल जाएंगे उसमें, जैसे कि आने वाले अनरियल इंजन फाइव के गेम्स आपको उसमें देखने को मिल जाएंगे। लेकिन पी एस फोर में आपको वो फैसिलिटी नहीं देखने वाली, लेकिन बजट वाइज आपको इसमें बहुत फ़ायदा देखने को मिल जाता है। जेल ब्रेक के ऑप्शन आपको पी एस फोर में ही देखने को मिलने वाली है। तो अब वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप क्या लेते हैं, आपके बजट वाइज आपको क्या बेटर लग रहा है, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है और आपके बजट के ऊपर डिपेंड करता है। सो, यही था मेरा यूट्यूब में comeback और मेरे पी एस फोर का रिव्यू। अगर आपको ये वाली वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। और मुझे अपने आने वाले टॉपिक्स के रिगार्डिंग मुझे थोड़ा सा ओपिनियन दो, मुझे कौन-कौन से टॉपिक्स बनाने चाहिए रिगार्डिंग पोजाव लॉन्चर्स, माइनक्राफ्ट, आपको कौन से मॉड्स या शेडर्स चाहिए आने वाले वीडियोस में, तो मुझे उसके बारे में कमेंट्स में ज़रूर बताना, उसके रिगार्डिंग मैं ज़रूर वीडियो बनाऊंगा। तो मिलता हूँ आपसे नई और अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।